चीन की स्मार्टफोन निर्माता कमपनी शाउमी भारत में आज अपना नया स्मार्टफोन रेड्मी 4 को लॉंच कर सकता है उम्मीद की जा रही है कि कमपनी नई दिल्ही में अयोजित लॉंच इवेंट में इस स्मार्टफोन को पेश करने वाली है इस smartphone से जो ही कई जानकरियां पहले से लीख हो रही है माना जा रहा है कि Xiaomi का यह smartphone company के पिछले smartphone Redmi 3S की जगह ले सकता है हाल ही में company ने अपने नए smartphone को Amazon पर उपलब्द कराने की घूश ना की थी Xiaomi अपने Redmi 4 smartphone के साथ Redmi 4 Prime को भी भारत में लौंच कर सकती है खबरों के मुताबिक इस phone को 16 मई को लौंच किया जा सकता है आपको बता दे कि इस phone को company ने चीन में पिछले साल नवंबर में लौंच किया था यह एक budget smartphone होगा जो fingerprint scanner से लेस हो सकता है साथ ही यह metal unibody design से बना होगा इस phone का लुप काफी हद तक Redmi Note 4 जैसा है company ने हाल ही में इस phone को लेकर एक tweet पी किया था क्या हो सकते हैं features इस phone में 5 इंच का display दिया गया होगा जिसका radio यूशन 1080 pixel होगा यह phone octa core Qualcomm Snapdragon 625 प्रोसेसर और 3 GB RAM से लेस होगा इसमें 32 GB की internal storage दी गई होगी जिसे micro SD card के जरिये 128 GB तक बढ़ाया जा सकता है इसे एक और variant भी पेश किया जा सकता है जो Snapdragon 432 GB RAM और Solar GB मेमोरी से लेस हो सकता है फोटोग्राफी के लिए इसमें 13 MP का rear camera दिया गया होगा जो PDF फीचर से लेस होगा साथ ही 5 MP का front camera भी दिया जा सकता है यह phone Android 6.0 marshmallow पर काम करेगा phone को power देने के लिए इसमें 4100 mAh की battery दी गई होगी connectivity के लिए इसमें 4 GLT ये और बोल्ट फीचर दिया जा सकता है आपको बता दे की Redmi 4 के Snapper Dragon 430 की कीमत 699 चीनी युआन यानी करीब 6905 रुपे हो सकती है वहीं Snapper Dragon 625 वेरियंट की कीमत 599 चीनी युआन यानी करीब 888 रुपे हो सकती है